प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे बी कहाँ silent hota hai। इसके दो नियम हैं, दोनों ही नियम आपको ध्यान में रखने होंगे। तो इसे समझते हैं। देखिए, B कहाँ silent होगा। यदि एम के बाद बी हो, यदि इस एम के बाद बी हो, यदि इस एम के बाद बी होगा तो वहाँ पर बी silent होगा, बी को नहीं पढ़ा जाएगा। दूसरा नियम है, देखिए टी से पहले, टी से पहले, टी से पहले अगर बी होगा वहाँ पर भी बी silent होगा। देखिए टी से पहले, टी से पहले बी हो तो वहाँ पर बी को नहीं पढ़ा जाएगा क्योंकि वहाँ पर बी silent होगा। एक बार फिर से, यदि एम के बाद बी हो बी silent होगा, यदि टी से पहले बी हो तो वहाँ पर भी बी silent होगा। उदाहरण के लिए देखिए, एम के बाद बी हो तो बी silent hota hai, जैसे बॉम्ब, एम के बाद बी है तो यहाँ पर बी silent है, बी को नहीं पढ़ा जा रहा, तो इसे पढ़ते हैं बम। और इसी का दूसरा उदाहरण है कॉम, तो यहाँ पर एम के बाद बी है तो बी को नहीं पढ़ा जाएगा क्योंकि यहाँ पर बी silent है। देखिए इसका दूसरा नियम है, यदि टी से पहले बी होगा तो बी silent hota hai। जैसे देखिए टी से पहले बी है तो बी को नहीं पढ़ा जाएगा, क्यों? यहाँ पर बी silent होगा। तो इसे पढ़ेंगे डेट अर्थात कर्ज। तो यहाँ भी देखिए टी से पहले बी है तो बी को नहीं पढ़ा जाएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर बी silent होगा। तब इसे पढ़ेंगे डाउट, डाउट अर्थात शक। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.